हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो हम बात करने वाले हैं iswar sarand degree college की लेटेस्ट कट ऑफ और Counselling update के बारे में, क्योंकि आज जो है आपका जो है एक दिसंबर हो चुका है। तो एक दिसंबर के लिए इसकी लेटेस्ट कट ऑफ क्या है और किस किस को यानी कोर्सेज़ की काउंसलिंग आज होगी या नहीं होगी, इन सभी टॉपिक्स के बारे में बात करने वाले हैं। इसलिए वीडियो को ध्यान से लास्ट तक जरूर देखिएगा और साथ ही मेरे चैनल पर अगर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना ताकि आने वाली नई वीडियो की जानकारी आपको मिल सके सबसे पहले। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं iswar sarand degree college की ऑफिशियल साइट पे आ चुका हूँ और यहाँ पे बताया गया है सबसे ऊपर कि B.Sc math and BCom admission link सुबह ग्यारह बजे से लेके एक बजे तक जो है आपका खुला रहेगा। तो आपको अगर B.Sc मैथ और जो है बीकॉम की काउंसलिंग करवाना है तो आपको जो है एक ग्यारह बजे से लेके एक बजे के बीच में आपको करवाना होगा। उसके बाद में बताया गया है कि B.Sc बायो और B.Sc home science इसका एडमिशन लिंक दोपहर दो बजे से लेकर शाम पाँच बजे तक खुला रहेगा। उसके बाद में नीचे आप जाते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फॉर दिसंबर यानी कि फर्स्ट दो हज़ार बीस यानी कि एक दिसंबर के लिए कट ऑफ है आपकी। और यहाँ पे बताया गया है कि नो बीए एडमिशन ऑन एक बारह दो हज़ार बीस यानी कि आज के तारीख में एक दिसंबर में जो है बीए का एडमिशन नहीं हो रहा है। इसका मतलब ये नहीं है कि बीए की सीटें फुल हो गई हैं, बीए का एडमिशन बंद हो गया, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन आज के डेट में बताया गया है कि बीए का एडमिशन नहीं हो रहा है। बाकी नेक्स्ट डे में जैसा भी अपडेट आएगा उसके बारे में बता दिया जाएगा। उसके बाद में नीचे आपको B.Sc मैथ का जो कट ऑफ बताया गया है, एडमिशन कट ऑफ ईडब्ल्यूएस के लिए फोर्टी थ्री, यानी कि अगर आप ईडब्ल्यूएस के कैंडिडेट हैं, आपके फोर्टी थ्री या फिर उसके ऊपर मार्क हैं तो आप जो है B.Sc मैथ की काउंसलिंग आज जो है करवा सकते हैं। उसके बाद में all S C S T candidate जो है अपनी काउंसलिंग करवा सकते हैं B.Sc मैथ में। उसके बाद अब हम बात कर लेते हैं अगर बीकॉम की, तो बीकॉम की जो कट ऑफ है यहाँ पे बताया गया है कि S C S T all candidate, यानी कि S C S T all candidate अपनी काउंसलिंग करवा सकते हैं। इसके अलावा किसी का कट ऑफ यहाँ पे नहीं दिया गया है। शायद लगभग लग रहा है कि जो है सीटें आपकी लगभग लगभग फुल ही हो गई होंगी। उसके बाद में यहाँ पे बताया गया है B.Sc बायो की, तो इसका जो कट ऑफ है hundred and above all category, यानी कि चाहे आप जनरल से हों, ओबीसी से हों, ईडब्ल्यूएस से, एससी एसटी सभी के लिए बताया गया है कि अगर आपके हंड्रेड प्लस मार्क हैं, हंड्रेड हों या फिर उसके ऊपर मार्क हैं, तो आप B.Sc बायो में आज की डेट में आप काउंसलिंग करवा सकते हैं iswar sarand degree college में। उसके बाद में अगर हम बात कर लें B.Sc होम साइंस की, B.Sc होम साइंस की बात करने से पहले आपको यहाँ पे ये भी बताया गया है कि ऑल एसटी कैंडिडेट यानी कि B.Sc बायो में ऑल एसटी कैंडिडेट भी अपना काउंसलिंग करवा सकते हैं। उसके बाद में B.Sc होम साइंस की बात करें तो यहाँ पे जो आपका कट ऑफ बताया गया है ऑल अपीयर्ड कैंडिडेट, यानी कि जिन भी कैंडिडेट ने कहने का मतलब एग्जाम एंट्रेंस एग्जाम में पार्टिसिपेट किया वो सभी कैंडिडेट जो है B.Sc होम साइंस की काउंसलिंग करवा सकते हैं। बाकी उसका जो टाइमिंग वगैरह है मैंने आपको ऊपर बता दिया है कि B.Sc होम साइंस का जो काउंसलिंग आपका होगा यहाँ पे बताया गया है कि B.Sc बायो और होम साइंस का दो बजे से लेकर पाँच बजे तक जो है इसका लिंक खुला रहेगा। तो आपको इस टाइम के बीच में ही अपना काउंसलिंग करवाना रहेगा। इसकी काउंसलिंग जो है पूरी तरह ऑनलाइन है। और यहाँ पे बताया गया है कि please read the above given instruction carefully. आपको काउंसलिंग करवाने से पहले आपको इस वेबसाइट पे आ जाएंगे, यहाँ पे आपको सारे इंस्ट्रक्शन मिल जाएंगे कि आपको ऑनलाइन काउंसलिंग कैसे करवाना है। तो पहले आप इंस्ट्रक्शन को पढ़ लीजिएगा, उसके बाद में बढ़िया से अपना काउंसलिंग करिएगा, जिससे कि जो है आपका कहने का मतलब काउंसलिंग प्रक्रिया में कहीं पर भी आपका जो है गलत ना हो प्रोसेस। तो I hope ये वीडियो आप लोगों को जरूर अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही अपने फ्रेंडों के साथ शेयर करें। और अगर कोई भी आपका डाउट है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you.